नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ विकास पांडे और आप सभी को imperial art में तहे दिल से स्वागत करता हूँ। दोस्तों, ये है CorelDRAW के टैग नंबर 43 का क्लास और आज के क्लास में हम टैग का शेप बनाना सीखेंगे। तो दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और समझने की कोशिश करेंगे। इस थंबनेल को हमें सेलेक्ट करना है और इसे साइड कर लेंगे। टूल बार में जाएँगे, रेक्टेंगल टूल लेंगे और एक रेक्टेंगल का शेप ड्रॉ करेंगे कुछ इस तरीके से। और प्रॉपर्टी टूल बार में जाकर इसके विड्थ को हम 60 mm में ले लेते हैं और ये देखिए, इसे थोड़ा सा ऊपर कर लेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे शिफ्ट की को प्रेस रखते हुए इसे अंदर की ओर हम लेंगे और यहाँ राइट क्लिक कर देंगे। एक रेक्टेंगल का डुप्लीकेट बन जाएगा और शिफ्ट की को प्रेस रखते हुए यहाँ नीचे से हम ऊपर ये ड्रैग करेंगे और छोड़ देंगे। पर दोस्तों इसे अंडू कर लेते हैं और कंट्रोल की को प्रेस रखते हुए ये नीचे लाएँगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से ये हमने इसे नीचे ले आया है। अब प्रॉपर्टी टूल बार में ये कॉर्नर रेडियस से इसे राउंड करेंगे। राउंड करने से पहले दोस्तों हमें राउंड कॉर्नर को सेलेक्ट कर लेना है और फिर कॉर्नर रेडियस से इसे राउंड करेंगे। देखिए अच्छे से इसे राउंड करेंगे कॉर्नर रेडियस से। 6.6 mm तक हुआ है और थोड़ा करते हैं दोस्तों। 7.2 नहीं, थोड़ा सा और माँगता है। ये देखिए थोड़ा सा और राउंड करेंगे। 8 mm मुझे अच्छा लग रहा है, ये परफेक्ट है। अब यहाँ पे पॉलीगॉन टूल लेंगे दोस्तों और एक पॉलीगॉन का शेप देंगे पेंटागॉन का, और यहाँ पॉइंट और साइड से ये फोर पॉइंट में हम कर लेंगे। स्क्वायर का शेप दे दिया है हमने और शिफ्ट की को प्रेस रखते हुए इसे नीचे की ओर ड्रैग करेंगे कुछ इस तरीके से, और यहाँ से भी इसे प्रेस करेंगे शिफ्ट की को प्रेस रखते हुए। ये देखिए यहाँ सेंटर में इसे ले आते हैं, यहाँ पे हमने इसे ले आया है।
ये ठीक है। इसे थोड़ा सा और हम शिफ्ट की को प्रेस रखते हुए खींचेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से इसके विड्थ को हमने बढ़ा दिया है और इसे यहाँ से थोड़ा सा कम कर लेंगे। ये परफेक्ट है। अब वर्चुअल सेगमेंट डिलीट टूल को लेना है दोस्तों और इन सभी को हम डिलीट करेंगे। ये देखिए यहाँ ये वाले भी पोर्शन को डिलीट करेंगे। ये लाइन को भी डिलीट करना है, इस लाइन को भी, यहाँ भी और यहाँ भी। ये देखिए दोस्तों, जो शेप चाहिए था वह हमें मिल गया है। अब हमें इलिप्स टूल को लेकर कंट्रोल और शिफ्ट की को प्रेस रखते हुए एक सर्कल ड्रॉ करेंगे और सेंटर में प्लेस करेंगे और कंट्रोल की को प्रेस रखते हुए इसे यहाँ पे प्लेस कर देंगे और शिफ्ट की को प्रेस रखते हुए इसे छोटा कर लेंगे। अब स्मार्ट फिल टूल से दोस्तों आगे सबसे पहले कलर को हमने ब्राउन कलर को पिक कर लिया है और स्मार्ट फिल से इसे फिल कर लेंगे। ब्राउन कलर फिल कर दिया है हमने। इसे सेलेक्ट कर आउटलाइन को नन कर देंगे और शिफ्ट की को प्रेस रखते हुए इसे छोटा कर लेंगे और साइड कर लेते हैं और इस बैकग्राउंड को सेलेक्ट कर सेंटर में ले आएंगे और इस लोगो को हमें यहाँ पे प्लेस करना है और शिफ्ट की को प्रेस रखते हुए इसे छोटा कर लेंगे। यहाँ पे इसे प्लेस कर दिया है और शिफ्ट की को प्रेस रखते थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे। ये सेट हो गया है दोस्तों, ये परफेक्ट हो गया है। तो दोस्तों ये था आज का क्लास और दोस्तों मुझे उम्मीद है आज की क्लास आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक करें, share करें, सब्सक्राइब करें और किसी भी तरह के प्रश्न के लिए कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें, मैं उसका उत्तर ज़रूर दूंगा। हम अगले क्लास में बहुत जल्द मिलेंगे एक और नए टैग के साथ। Thanks for watching.